तो हेलो ट्रेडर्स, तो कैसे आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज मेरे पास जो है टाइम थोड़ा कम है, पंद्रह दस से पंद्रह मिनट है, और इसी में हम कोशिश करेंगे जो है इसका टेन परसेंट बनाने का। ये जो उनचालीस हज़ार है इसका हम कोशिश करेंगे टेन परसेंट बनाने का। तो हम जो है ट्रेडिंग थोड़ा फास्ट करेंगे और जो ट्रेडिंग इन्वेस्टमेंट होगा वो हम थोड़ा ज़्यादा करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं एक्सेल सीट को ओपन कर लेता हूँ और आज का देखते हैं कि अपने को जो प्रॉफिट है वो कितना करना है। तो देखिए टाइम के टाइम में ही कम क्या, चलिए यहाँ पे जो मेरा एक्सेल सीट है वो मेरा ओपन हो चुका है। और पहला डे जो था यहाँ पे प्रॉफिट था, second day profit, third day profit, fourth day profit, five day profit और सिक्स डे जो है यहाँ पे लॉस हुआ था। तो मैंने यहाँ पे ज़्यादा लॉस नहीं लिया था, एक दो हज़ार का लिया था और सातवां दिन मैंने पूरा कवर कर लिया था। आज का जो टारगेट है अपना बयालीस हज़ार बनाना है, उनचालीस हज़ार अपने पास है, तो दो तीन हज़ार रुपया बनाना है, तीन हज़ार रुपया। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे हम जो है इन्वेस्टमेंट जो है यहाँ पे रहेगा वन थाउजेंड ही रहेगा। और यहाँ पे मेरे को एक ट्रेड मिल रहा है, मैं यहाँ पे तीन ट्रेड प्लेस कर दिया डाउनवर्ड डायरेक्शन के लिए, because मैं इसका आपको यहाँ पे लॉजिक समझा देता हूँ। अगर ये लॉस हो जाएगा तो फिर हम मार्टिंगल यूज़ करेंगे, बट मेरा जो यहाँ पे है मानना वो मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। देखिए हुआ क्या है, मार्केट जो है लगातार यहाँ तक डाउन डायरेक्शन में गया है, ठीक है, लगातार एक कैंडल भी यहाँ पे जो है ग्रीन नहीं आया है। और यहाँ पे आप मान सकते हैं एक सपोर्ट लेवल है, क्योंकि अगर यहाँ से मार्केट जो है रिजेक्शन लिया है तो कहीं ना कहीं मार्केट का सपोर्ट लेवल आगे होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए सपोर्ट लेवल है एंड यहाँ पे देखिए इस लेवल को, इस कैंडल को है रिटेस्ट करने के लिए रेड बनना चाहिए, बट बना नहीं, बट कोशिश करते हैं। देखिए तीन ट्रेड, तो पहला ट्रेड अपना लॉस हो गया है। चलिए फिलहाल अब देखिए मार्केट को क्या करना पड़ेगा, थोड़ा प्लेसिंग जो है आज इन्वेस्टमेंट हमको दबा के करना पड़ेगा, because time अपने पास नहीं है। और यहाँ पे एक सपोर्ट लेवल कह सकते हैं इसको, ठीक है। तो यहाँ से हम जो है नेक्स्ट कैंडल पे ट्रेड प्लेस करेंगे। इसका हम वेट करते हैं कि ये ट्रेड जो है कैंडल जो है कहाँ पे क्लोज करता है, एंड उसके बाद हम ट्रेड प्लेस करेंगे। चलिए यहाँ पे मैंने एक ड्रॉ कर दिया लाइन, और आप कह सकते हैं इस ये सपोर्ट लेवल है, जोन मैंने क्रिएट कर लिया, ठीक है। यहाँ पे टच है, अगर ये जोन के अंदर में कहीं भी क्लोज देता है तो हम यहाँ पे अप डायरेक्शन के लिए कितना ट्रेड प्लेस करेंगे, तीन छः ट्रेड प्लेस करेंगे, ठीक है। अगर वो छः ट्रेड मेरा लॉस हो जाता है तो हम ब्रेक कर देंगे फिर।
चलिए ये डाउन में जाके क्लोज दे दिया, हम कुछ भी नहीं करेंगे यहाँ पे। ओके, यहाँ पे रेड ग्रीन रेड ग्रीन का फॉर्मेशन चल रहा है, मार्केट अप डायरेक्शन में है। एक यहाँ पे सपोर्ट लेवल को ब्रेक किया है, तो हम यहाँ पे क्या मान सकते हैं, मार्केट यहाँ तक आया, रिवर्स रिटेस्ट कंटिन्यू, तो ये मार्केट कहीं ना कहीं अप डायरेक्शन में ही बनेगा। अगर यहाँ पे पैटर्न नहीं बना तो क्या कर सकते हैं, यहाँ पे कोई कंफर्मेशन यहाँ पे नहीं है, ठीक है। तो हम यहाँ पे ट्रेड प्लेस नहीं करेंगे, एक ट्रेड प्लेस करेंगे तो अपना ट्रेड ही विन हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर वो ट्रेड लॉस हो जाता है फिर हम नेक्स्ट डे देखेंगे। आज हम जो है जल्दीबाजी में गड़बड़ हो सकता है कहानी, तो हम यहाँ पे छोड़ देंगे आज का ट्रेडिंग। यहाँ पे भी एक सपोर्ट लेवल हमको दिख रहा है, अगर अपॉर्चुनिटी मिलता है तो हम यहाँ पे छः सात ट्रेड प्लेस करेंगे। देखिए यहाँ पे एक जो है सपोर्ट लेवल है, यहाँ से भी टच है, यहाँ से भी टच है, तो कहीं ना कहीं मार्केट यहाँ से ऊपर जाना चाहिए। और जैसे इसके नीचे आता है तो हम अपवर्ड डायरेक्शन के लिए ट्रेड ले लेंगे। थोड़ा सा टाइम नहीं मिला अपने को, कोई बात नहीं, निकल गया तो जाने दीजिए, नहीं लेंगे ट्रेड। यहाँ पे भी हम ट्रेड नहीं ले सकते हैं। चलिए यहाँ पे एक पैटर्न है, तो यहाँ पे हम छः सात ट्रेड प्लेस करेंगे, तीन चार पाँच दो चार एक पाँच छः। चलिए यहाँ पे मैंने छः ट्रेड टोटल प्लेस किया है, सात ट्रेड प्लेस किया है। क्यों किया है, यहाँ पे मेरे को एक लॉजिक दिखा है, मैं आपको इसका लॉजिक समझा देता हूँ, ठीक है। और अगर ये ट्रेड लॉस होता है तो फिर हम ट्रेड आज क्लोज कर देंगे। यहाँ पे देखिए दो जो है ये ग्रीन कैंडल बना है, एक रेड, दो ग्रीन एंड उसके बाद एक यहाँ पे रेड बना है। तो इस कैंडल को यहाँ पे ग्रीन बनना चाहिए, इसी को मैंने देख के ट्रेड लिया है और बहुत बार बना भी है। तो देखते हैं क्या होता है। अपने पास यहाँ पे ग्यारह सेकेंड है और अगर ये ट्रेड विन हो जाता है तो आज का जो सेशन है वो मेरा जो है अचीव हो जाएगा। देखते हैं, अभी चार सेकेंड है। ओहो, कर दिया ना गड़बड़। चलिए आज का जो सेशन है हम यहीं पे क्लोज करेंगे। धरफड़ी में गड़बड़ी हो गया, वैसे बना है ग्रीन लेकिन ट्रेडिंग थोड़ा ऊपर लगा था तो लॉस हो गया, ठीक है। तो आज का जो सेशन है हम क्लोज करते हैं एंड मैं इसको यहाँ पे जो है रेड कर देता हूँ और कल हम इसको कोशिश करेंगे विन करने का। यहाँ पे अपने को अब सैंतालीस बनाना है, सैंतालीस हज़ार बनाना पड़ेगा। सैंतालीस कितना से कितना बनाना पड़ेगा, उनतीस से सैंतालीस। तो कल तो ट्रेडिंग थोड़ा लंबा चलेगा। तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं इसी तरीके का वीडियो देखने के लिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।